हाँ तो दोस्तों Chemplast Sanmar के क्वार्टर थ्री के नंबर्स आ चुके हैं तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको Chemplast Sanmar के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, अगर हम रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में आधे परसेंटेज के लगभग रेवेन्यू का नंबर हमें यहाँ पे कम होता हुआ नजर आया है और ये नंबर आया है 1188 करोड़ पे। लेकिन अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो ये नंबर 28 परसेंटेज से हमें कम होता हुआ नजर आया है और ये नंबर आया है 27 करोड़ पे। तो ऑल ओवर देखा जाए तो यहाँ पे जो पीवीसी के जो प्राइसेस वगैरह होते हैं तो उसका जो चेंजेस वगैरह होता है तो उसकी वजह से हमें यहाँ पे ये प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी की डिसाइड होती हुई नजर आती है। तो अगर आप देखोगे लगभग अगर हम पिछले साल से अगर हम बात करेंगे अराउंड थर्टी परसेंटेज के लगभग जो पीवीसी के प्राइसेज हैं वो हमें कम होते हुए नजर आए हैं। और अगर हम अभी भी अगर हम देखेंगे तो लगभग काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी हमें देखने को मिलती है, क्योंकि अगर चाइना से अगर कभी सप्लाई वगैरह काफ़ी कम हो जाता है तो वहाँ पे एकदम प्राइसेज अगर हम देखते हैं तो रातों रात वहाँ पे ट्वेंटी थर्टी परसेंटेज से हमें प्राइसेज बढ़ते हुए नजर आते हैं। लेकिन अगर सप्लाई काफ़ी ज़्यादा हो जाता है तो वहाँ पे चार पाँच दिन में पंद्रह से बीस परसेंटेज से हमें यहाँ पे इनके जो प्राइसेज है वो हमें कम होते हुए नजर आते हैं। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा एट the end अगर आप देखोगे हाँ, जो पीवीसी के जो प्राइसेस चलते हैं उसके हिसाब से ये कंपनी की अर्निंग्स हमें यहाँ पे डिसाइड होती हुई नजर आती है। तो आपको अगर ये कंपनी के अगर स्टॉक में अगर आप पैसे लगा रहे हो तो आपको डेली जो पीवीसी के जो प्राइसेस चल रहे हैं वो आपको लगातार देखना पड़ेगा। अब अगर हम यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस की अगर हम बात करेंगे तो लगभग 18 परसेंटेज हमें यहाँ पे जो कंपनी का रेवेन्यू का नंबर है वो हमें यहाँ पे कम होता हुआ नजर आया है। लेकिन जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो अराउंड 88 परसेंटेज हमें यहाँ पे कम होती हुई नजर आई है और ये नंबर आया है 27 करोड़ पे। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ऑल ओवर यहाँ पे कंपनी के जो नंबर है वो हमें यहाँ पे अच्छे नजर नहीं आते। हाँ, अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस के रेवेन्यू फॉल के रीजन की अगर हम बात करेंगे, देखिए नॉर्मली जो पीवीसी की अगर हम बात करेंगे तो पिछले साल के मुकाबले अराउंड ट्वेंटी थर्टी परसेंटेज से उनके प्राइसेज हमें यहाँ पे कम होते हुए नजर आए हैं। और उसके अलावा अगर आप देखोगे जो पीवीसी की जो डिमांड है वो भी हमें यहाँ पे कम होती हुई नजर आई है और इसीलिए कहीं ना कहीं जो प्राइसेज है वो हमें यहाँ पे इसीलिए कम होते हुए नजर आए हैं। तो ऑल ओवर देखा जाए तो कंपनी के नंबर्स हमें यहाँ पे अच्छे नजर नहीं आते हैं। तो देखिए अभी लगभग फोर थर्टी रुपीज़ के लगभग ये स्टॉक हमें ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम ऑल टाइम हाई से अगर हम बात करेंगे अराउंड फिफ्टी परसेंट ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से नीचे हमें ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो मेरे ख्याल से जो पीवीसी के बिजनेस के अंदर जो काम करते हैं या फिर जिन्हें उस इंडस्ट्री का काफ़ी अच्छा नॉलेज है उन्हें यहाँ पे ये कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए। बाकी मेरे ख्याल से अगर आप रोज अगर उसका प्राइस नहीं देख सकते हो, अगर आपको कैसा वहाँ पे चल रहा है, अगर आपको ऐसा व्यू नहीं बन रहा है कि तीन चार महीने तक पीवीसी के क्या प्राइसेस रहने वाले हैं, तो यहाँ पर आपने इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा। तो ये अभी हम इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड नहीं है और हम यहाँ पे इन्वेस्ट करने का बिल्कुल भी रिकमेंडेशन भी हम यहाँ पे नहीं देंगे। तो दोस्तों मैं करता हूँ कि Chemplast Sanmar के जो क्वार्टर थ्री के नंबर्स हैं वो आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.